ठीक है, इसमें हम देखेंगे कि जो आगे का कॉन्सेप्ट है, इसमें था determine saving curve from the consumption curve. जैसे मुझे कंजप्शन कर्व दिया हुआ है, वहाँ से क्या बनाना है, सेविंग कर्व बनाना है। कंजप्शन मतलब उपभोग जो कर्व दिया हुआ था उसमें से मुझे जो बचत का है, जो फिगर है वो बनाना है। तो कंजप्शन कर्व ऐसे दिया हुआ था, जो हमने उसमें बताया था पॉइंट में कि ए, जो आपकी जहाँ पर पॉइंट इंटरसेक्ट करते हैं, जहाँ पर बी होता है, फिगर बनाया आपका। इसमें क्या हो जाता है, जो इनकम थी, जो थी नेशनल इनकम, जो थी इनकम थी वो आपकी बढ़ रही थी, वो इनकम शो हो जाएगी, और जो कंजप्शन कर्व था वो ऐसे हो जाएगा, क्योंकि कंजप्शन कर्व आपका यहाँ से स्टार्ट होगा, वो आपका रीज़न पता है कि कुछ ना कुछ कंज्यूम करेंगे, और जहाँ पर ये दोनों पॉइंट इंटरसेक्ट करते हैं वो क्या हो जाता है, ब्रेक इवन पॉइंट। तो ये मेरा कंजप्शन कर्व था। कंजप्शन कर्व से हमने क्या बनाया, सेविंग कर्व। तो हमें क्या करना है, ऐसे ही नीचे एक कर्व बनाना है, जहाँ पर बी ई पी पॉइंट हो रहा था उसी लाइन को नीचे ले जाके मतलब पॉइंट पॉइंट करके डाल देना, और वहाँ पे से ही सेविंग कर्व बनाना। और सेविंग कर्व जो है यहाँ से ये नीचे से स्टार्ट होगा, ये नीचे से स्टार्ट होगा क्यों, क्योंकि हमने जो, हाँ, जब हमारे, जब ये, जब ये क्या कहता है, जब यहाँ पर ये कंजप्शन हो रहा था तो कहाँ से कंज्यूम कर रहे थे, यहीं से ही इसी जो बढ़ती बची हुई सेविंग थी वहाँ से ही कंज्यूम कर रहे थे।
हम्म। यूज़ करते
और जहाँ पर ये दोनों पॉइंट इंटरसेक्ट हो जाते हैं वो क्या हो जाता है, ब्रेक इवन पॉइंट, जहाँ पे बढ़ती हुई इनकम दिखाई जाएगी। तो ये हो जाएगा जहाँ पे आपका कंजप्शन कर्व बन रहा, सेविंग कर्व बन रहा है, कहाँ से, कंजप्शन कर्व से। ये वाली पॉइंट आपको दिखाया जाता है, नेगेटिव, नेगेटिव चीज़ें दिखाई जाती है, और ये आपकी पॉजिटिव हो जाएगा। यहाँ पे भी आपकी नेगेटिव सेविंग और यहाँ पे पॉजिटिव सेविंग दिखाई जाएगी। और यहाँ पर ये आ जाता है consumption curve from the saving curve. इसमें हमने बनाया कंजप्शन कर्व फ्रॉम, नहीं सेविंग कर्व, इसमें बनाया सेविंग कर्व कंजप्शन कर्व से, इसमें कंजप्शन कर्व बनाएँगे सेविंग कर्व से।
सेविंग कर
इसमें जो नीचे वाला फिगर था वो ऊपर की तरफ आ जाएगा। पहले ऊपर वाला फिगर बनाया, यहाँ पे डिससेविंग और यहाँ पे सेविंग, और ऐसे ही यहाँ पर फिर उसी से पॉइंट से इंटरसेक्ट करके ये वाला पॉइंट बनाया। बीईपी यहाँ पर इंटरसेक्ट हो रहा है और इसका बीईपी यहाँ पर इंटरसेक्ट हो रहा है, ठीक है, क्या कि समझ में। अब आ जाएगा इन्वेस्टमेंट फंक्शन क्या होता है, इन्वेस्टमेंट का क्या रिलेशन होता है इनकम के साथ, जो है इन्वेस्टमेंट का क्या रिलेशन होता है इनकम के साथ, फंक्शन रिलेशन द इन्वेस्ट, मेरी इनकम के साथ इन्वेस्टमेंट का क्या रिलेशन होता है। भाई जैसे जैसे व्यक्ति की इनकम बढ़ती है वैसे वैसे थोड़ा सा इन्वेस्ट करना वो शुरू करता है। तो ऐसे इन्वेस्टमेंट दो तरीके की बताएँ इसमें, इंड्यूस इन्वेस्टमेंट क्या होती है और ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट क्या होती है। इंड्यूस्ड और ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट क्या होती है। ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट आपको बताई थी, ये क्या होती है, सेम रहती है और पैरेलल रहती है एक्सेस के। ये क्या होती है, सेम रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, ये चेंज नहीं होगी।
हाँ।
वो बताया था जब आपको फिगर बनाया था उसमें इन्वेस्टमेंट सेम होगी, सेम होगी। ये जो आपके फिगर्स बनाए थे इसमें, हाँ ये वाली जो थी ना, इसमें इन्वेस्टमेंट था ना, इसमें इन्वेस्टमेंट दिखाया था आपको, हाँ जो इन्वेस्टमेंट था, इन्वेस्टमेंट ये जो हो रही थी आपकी ट्वेंटी, ये ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट होती है ये वाली, ठीक है।
ये रहा ये रहा। ट्वेंटी
ऐसे ही ये आपकी ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट।
ये होती है सेम रहती है। Same no change with increase in income income बढ़ रही है या घट रही है तो ये क्या होगी? मतलब इनकम बढ़ती हुई इनकम के साथ भी ये चेंज नहीं होगी, आपकी इन्वेस्टमेंट हमेशा कांस्टेंट रहेगी। तो इस जो ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट में आ जाते हैं आपकी गवर्नमेंट सेक्टर क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो इन्वेस्टमेंट करती है।
गवर्नेंस
उसको भाई ये नहीं है कि भाई क्यों? क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट करती है उसको सोशल वेलफेयर के लिए। फिर आ जाता है इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट इंड्यूस इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है जो प्राइवेट सेक्टर्स होते हैं इसमें। ये क्या हो जाती है? ये आपकी इनकम के साथ बढ़ती है। इनकम के साथ इसका डायरेक्ट रिलेशन होता है। जैसे ये ना आपके सेम नहीं होती। जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी, ऐसे ऐसे इन्वेस्टमेंट जो है वो बढ़ती रहेगी। इसका फिगर ऊपर की तरह जाएगा। इसका डायरेक्ट रिलेशन होता है इनकम के साथ। जिसमें होता है प्राइवेट सेक्टर्स प्राइवेट सेक्टर्स होते हैं, जब प्रॉफिट ज़्यादा रहता है तो ज़्यादा इन्वेस्ट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब इनके डिफरेंस अगर आ जाए, ये कांस्टेंट नहीं होती, ये कांस्टेंट रहती है। मतलब ये स्थिर नहीं होती और ये स्थिर रहती है, वहीं पर रहती है। इसमें प्राइवेट सेक्टर्स आ जाते हैं और यहाँ पे गवर्नमेंट सेक्टर जाता है। इनकम के साथ इसका डायरेक्ट रिलेशन नहीं, डायरेक्ट रिलेशन होता है और इसका इनके साथ डायरेक्ट रिलेशन नहीं होता। और इसमें जो प्रॉफिट मोटिव के लिए होता है और ये सोशल वेलफेयर के लिए होता है। तो ये इंड्यूस इन्वेस्टमेंट ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट ये क्वेश्चन अगर डिफरेंस आ जाए, फिर आ जाता है एक्स एंट सेविंग क्या होता है और एक्स एंट इन्वेस्टमेंट क्या होती है। एक्स एंट सेविंग और एक्स एंट इन्वेस्टमेंट एंट का मतलब होता है प्लानिंग इसमें हो जाता है कि planning to save ex ante saving का मतलब होता है कि कितनी प्लानिंग जो है मतलब प्लानिंग कितनी सेव करने की जो प्लानिंग की है। एक्स एट इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है कितनी प्लानिंग की है इन्वेस्टमेंट करने की। भाई किसी ने व्यक्ति ने प्लान किया होगा कितने इन्वेस्ट उसको करना है। फिर आ जाते हैं एक्स पोस्ट सेविंग और ex post investment. Ex post का मतलब है जितनी एक्चुअली की, इस एंड में आ जाता है कि कितना प्लान किया सेव करने को, और इसमें क्या हो जाता है कि कितनी एक्चुअली जो है वो सेविंग की है, ठीक है। पोस्ट में एक्चुअली सेविंग जितनी की है, ऐसे ही एक्स पोस्ट इन्वेस्टमेंट क्या हो जाएगा, जितनी एक्चुअली इन्वेस्टमेंट की है, ठीक है। इसमें है फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल। अब फुल एम्प्लॉयमेंट क्या लेवल क्या हो जाता है, when person who are willing and able to work at existing wage rate. ये क्या होता है, पर्सन करना चाहता है और वो करने की इच्छा रखता है, जो पर्सन हु आर विलिंग वो चाहता है और able to work at existing wage rate, उसको क्या कहते हैं, फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल। पर्सन जो फुल एम्प्लॉयमेंट पूरा रोजगार, पर्सन एक व्यक्ति जो है वो काम करने की इच्छा रखता है एट एग्जिस्टिंग वेज रेट पे, उसको कहते हैं फुल एम्प्लॉयमेंट। अब ये देखो किस किस तरीके की होती है, फ्रिक्शनल, स्ट्रक्चरल, इनवॉलेंट्री और वॉलेंट्री। फ्रिक्शनल एम्प्लॉयमेंट क्या होती है, टेम्पररी शिफ्ट। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट क्या होती है, फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट होती है temporary shift and free from one job. जब फ्रिक्शनल, जब कोई व्यक्ति एक जॉब से दूसरी जॉब की तरफ जाता है तो उसके बीच का जो गैप होता है ना, एक जॉब से दूसरी जॉब तक शिफ्ट होने के लिए जितने टाइम वो अनएम्प्लॉयड रहता है उसको कहते हैं फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। कहते हैं स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट वो होता है जैसे मानो चेंज इन टेक्नोलॉजी आ जाए किसी, मतलब जैसे कहीं पर किसी और तरीके की टेक्नोलॉजी चलती थी, अब वहाँ पर किसी और तरीके की मशीनें आ जाए, अब उसको वही मशीनें हैंडल करने के लिए ट्रेनिंग्स दी जाएगी, तो उतने टाइम तक की जो एम्प्लॉयमेंट रहेगी या फिर दूसरे कारीगर रखे जाएंगे, उसको कहेंगे स्ट्रक्चरल, मतलब जो किसी स्ट्रक्चर की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट हो रही है।
कहता है इनवॉलेंट्री, ये इंपॉर्टेंट है, दोनों ये आएँगे, इनवॉलेंट्री और वॉलेंट्री। इनवॉलेंट्री होता है when to work and not get, ये अपना काम ये करने की इच्छा रख, ये काम चाहता है लेकिन इसको काम नहीं मिल रहा। इनवॉलेंट्री होता है काम करना चाहता है, हाँ हाँ, अनैच्छिक बेरोजगारी, ये क्या हो जाता है, काम करना चाहता है और इसको काम नहीं मिल रहा है, ये क्या हो जाता है इनवॉलेंट्री।
ऐच्छिक अनैच्छिक बेरोजगारी।
फिर जाता है वॉलेंट्री का मतलब होता है जब पर्सन इसको काम मिल रहा है लेकिन ये करना ही नहीं चाहता, existing person not willing to work at existing wage rate, ये काम नहीं करना चाहता, इसको मिल रहा है लेकिन ये काम नहीं करना चाहता, ठीक है।
ऐच्छिक नहीं करना चाहिए।